सभी साथियों को राम राम नमस्कार। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आरपीएफ 2024 की नई भर्ती के बारे में और इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं आपके एप्लीकेशन फॉर्म के स्टेटस के बारे में कि कैसे हमें कंफर्म हो कि हमारा एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है, क्योंकि इसमें कुछ और चेंजेस अभी आपको देखने के लिए मिलेंगे, तो इसकी पूरी जानकारी आप सभी को मिलने वाली है। अगर आपने आरपीएफ कांस्टेबल या फिर एसआई के लिए फॉर्म अप्लाई किया है तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देख लें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल जाए। वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और पूरी जानकारी आप सभी को देते हैं। तो यहाँ पे देखो, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि दो और भर्तियों के फॉर्म भरे गए हैं, जिसमें एक आपकी एएलपी वाली भर्ती और एक आपकी टेक्नीशियन वाली भर्ती, इसके अलावा एक आपकी आरपीएफ। ये तीन टोटल भर्ती हैं जो कि अब तक आरआरबी की तरफ से निकाली गई हैं और आरआरबी ही इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म ले रहा है। तो यहाँ पे एएलपी और टेक्नीशियन में कुछ चीजें कॉमन देखने के लिए मिली हैं जो आपको आरपीएफ में देखने के लिए मिलेंगी। आप सभी को बता दें कि देखिए एएलपी और टेक्नीशियन दोनों में दोबारा से फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने का ऑप्शन दिया गया है। आप सभी को पता है एएलपी का पहले ही दे दिया था, अब टेक्नीशियन के लिए भी एक नोटिस जारी कर दिया गया है जिसमें बोला गया है कि आप अपने फोटो एंड सिग्नेचर दोबारा अपलोड कर सकते हैं और जिनके फोटो और सिग्नेचर में कोई भी दिक्कत थी उन सभी को मैसेज के माध्यम से सभी को अपडेट कर दिया गया है कि भाई आप अपना फोटो और सिग्नेचर प्रॉपर जो भी क्राइटेरिया है उसमें उसे अपलोड करो। इसी के साथ अब बात आ जाती है आरपीएफ के लिए। तो यहाँ पे आरपीएफ में दो पोस्ट हैं, एक आपकी अगर हम बात करें तो एक आपकी कांस्टेबल और इसके अलावा एक आपकी एसआई। अब इस दोनों के लिए भी ये चीज अप्लाई यहाँ पे हो सकती है। अब इससे पहले स्टेटस की अगर हम बात करें तो देखो, जब आपने फॉर्म अप्लाई किया होगा तो वहां से जहां से आपने फॉर्म अप्लाई किया है वहां पे आपको लॉग इन कर लेना है और लॉग इन करने के लिए एप्लीकेशन हिस्ट्री में जाके देखना तो यहाँ पे आप सभी को my application के नाम से मिल जाएगा और इसमें आपको एप्लीकेशन स्टेटस देखने के लिए मिल जाएगा। एप्लीकेशन स्टेटस में अगर आपका सक्सेस दिखा रहा है तो बहुत अच्छी बात है और उम्मीद करता हूं कि मैक्सिमम बच्चों का यहाँ पे सक्सेस दिखा रहा होगा। अभी क्या हो रहा है कि यहाँ पे ये फोटो एंड सिग्नेचर को लेके सभी एप्लीकेशन फॉर्म को स्क्रूटनाइज कर रहे हैं, जिससे कि ये क्लियर हो पाए कि किसी के बच, किसी बच्चे के फॉर्म में सिग्नेचर और फोटो में तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इनका जो पूरा जोर है वो सिग्नेचर और फोटो पे है। उसका रीजन है कि कोई भी सॉल्वर वगैरह किसी भी माध्यम से इस भर्ती में धांधली ना हो और इसी की वजह से सारी जो भी चीजें हैं वो अपनाई जा रही हैं। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आप सभी को बताया एएलपी एंड टेक्नीशियन के लिए ऑलरेडी अप्लाई हो चुका है। अब बारी है आपके आरपीएफ की। तो ये चीज आरपीएफ पे भी अप्लाई होगी। अगर आरपीएफ पे अप्लाई होती है तो देखो, जब आप लॉगिन कर लेंगे तो लॉगिन करने के बाद ये तीन चीज तो आपको दिखेंगी ही दिखेंगी, लेकिन अगर आपके फोटो और सिग्नेचर में कोई भी मिस्टेक है तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म में ये वाला ऑप्शन भी इनेबल हो जाएगा जिसमें update photo and signature ELP आप सभी को दिखा देगा। अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं आता, यानी जब नोटिस इसका आ जाएगा उसमें ये बोला जाएगा कि आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने हैं, तो आपको लॉगिन करके देखना है और जिसके भी फोटो एंड सिग्नेचर में प्रॉब्लम होगी वो यहाँ पे फोटो एंड सिग्नेचर वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे जहाँ पे ईएलपी दिख रहा है वहां पे आपको आरपीएफ दिखने लग जाएगा और ये हो जाएगा अपडेट। तो आपको अपना फोटो एंड सिग्नेचर प्रॉपर जो डायमेंशन दे रखा है उसमें अपलोड कर देने हैं। और इनकेस अगर ये ऑप्शन आपके पास नहीं आता है तो इसका सीधा सा मतलब ये है कि आपका फोटो और सिग्नेचर जो क्राइटेरिया है उसे फुलफिल करता है और आपके फोटो और सिग्नेचर का कोई भी इश्यू नहीं होने वाला है, आपका एक्सेप्ट हो गया है। तो इसी तरीके से आप सभी को कंफर्म होगा। और ये चीज आप क्लियर समझ लो कि जैसे आपका एएलपी एंड टेक्नीशियन के लिए नोटिस आया है, पूरी उम्मीद है कि फोटो एंड सिग्नेचर के लिए आपका भी आएगा। और जब आपके फोटो एंड सिग्नेचर वाला प्रोसेस अपलोड हो जाएगा तो फोटो एंड सिग्नेचर के बाद 90% आपका ये क्लियर हो जाएगा कि आपका फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा। 90%, 10% इसलिए कह रहा हूं क्योंकि बाकी का जो प्रोसेस है स्क्रूटनाइज वाला वो दोबारा से स्टार्ट होगा और उसके बेसिस पे फिर ये डिसाइड होगा कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है या नहीं हुआ है। और उसके बाद जो स्टेटस यहाँ पे आप सभी को दिख रहा है, इसमें आप सभी को एप्लीकेशन फॉर्म स्टेटस में यहाँ पे दिखा देगा एक्सेप्टेड। ये तो सक्सेस का सीधा सा मतलब है कि आपका जो फॉर्म है वो भर गया है भली भांति। अगर किसी के फीस वगैरह में कोई दिक्कत रही होगी तो वो यहाँ पे अनसक्सेस दिखा देगा या सक्सेसफुल नहीं दिखाएगा। लेकिन जब आपका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा तो यहाँ पे एक्सेप्ट का ऑप्शन आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा, और अगर रिजेक्ट हो जाएगा तो उस कंडीशन में आपको रिजेक्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये तीन स्टेटस रहेंगे। पहले स्टेटस जो पहला स्टेज है उसमें आपका एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट हो जाने पे सक्सेस दिखाएगा। सेकंड स्टेज जब स्क्रूटनाइज हो जाएगा एप्लीकेशन फॉर्म में आपके फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड हो अपडेट हो जाएंगे, उसके बाद दोबारा से स्क्रूटनी होगी, उसके बाद यहाँ पे स्टेटस चेंज होगा, या तो एक्सेप्ट या फिर रिजेक्ट। जिस बच्चे का एक्सेप्ट हो गया यानी कि वो एग्जामिनेशन में जा पाएगा, और जिसका रिजेक्ट हो जाएगा सीधी सी बात है कि वो बच्चा एग्जामिनेशन में अपीयर नहीं हो पाएगा। तो ये प्रोसेस यहाँ पे रहने वाला है। बहुत ही जल्दी आप सभी के लिए नोटिस आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, जिसके बाद आप सभी को सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। फोटो सिग्नेचर का खास करके ध्यान रखिएगा, जब भी अपडेट आए आप सभी कनेक्टेड रहिएगा ताकि आप सभी को ये इंफॉर्मेशन मिल जाए और आपके फॉर्म में अगर कोई दिक्कत है तो आप उसमें सुधार कर पाए। I hope पूरी जानकारी आपको क्लियर होगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बस इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।